कि हाई प्रेंड्स जीत रंगुली में मैं आप सभी लोगों का है दिर स्लगत करता हूँ चलिए आज एक सिंपल सा एक संस्क्राइब भायती रंगोली सिंखेंगे दो टुझे बनाएंगे लिए बनाएगे टो निचे दिया कुझे दोॉपा ऊप्रा जो शेड वना है वह आ आपलेफे में डाले जोआ सा टूरा सा लेंड हूआ उसके बाद और ब्लू को ब्लेंड करना आAssad दोग कलर दिखाना है इसलिए बलू को ब्लेंड के लिए जो भींग कला था पिंग कलर में पेहले थोड़ा ऋबder सा लग्लुウ मिलाना जो बाउंडरी है इनको ब्लाक कलर से फिल करना है इस प्रकाद जो छन्नी में थोड़ा जल्दी गरीता है ऐसा छन्नी लीजिए ताकि जो आउट लाइन थोड़ा सा अच्छा बने अब ये दो आउट ब्लाक और ब्लू को ब्लेंड करने के लिए हमने ब्लू और ब्लाक को 50% म लिए और बीच में जो शेड मना वह वह पर फिल किया तो यह थोजा ब्लेंड हो गया हो मतलब मिक्स हो गया है तो यह हमने पहला जो स्टेप था वह हमने कपले कर लिए इसके बाद रहेगा जो आउटर सरकल है आउपर लाइट ग्रीन से डार्क ग्रीन आना है तो लाइट इसके डार्क ग्रीन के लिए हमने एक्टम हाइलाइट करने के लिए आपर यह लो उसकी है और यह लो कलर के बाद जो ब्लाक अंदर जो ब्लाक लाइनिंग था उनको थोड़ा से करेक्शन करना हाथ से ही क्योंकि कितना में करेंगे चणनी से उतना नहीं आता है तो जो भी डिजान बनाना है तो आप पहले एक तो माइंड में पुरा इस्ट्री कर लिजे deixa यापकशन में ड्राव कर लिजे कि मुझे क्या बनाना है आपर उसके बाद जो फन रहता है चाड रहता है इसक की तो ये दिजाइन एकदम बीच बीच में नहीं लिए इसलिए क तो दब गया रहे है फोक्र कि तरह स्वाइब कि तो ज्यादा अगता है और कुछ नहीं करेंगे गाहए ईकदम प्रड़ी अच्छा co इसलिए इस प्रकार के जो गाली चे रंगूली होता है या संस्कारभाती रंगूली होता है अगर्दम हलका सा डीजाइं देंगे ओर जो शेड है वह इंपोर्टन रहता है तो एलो कलर और फुलाइट ग्रिन ग्रिन ग्रिक व्हों को अमकुलर तो मिले ऑफ का याइट भेज साथ previous भुण चाफ करेंड़ में हैं वो आ पर फिल करना भूह में है ऊपर दार्क बस ब्लेक मिलाना ही भी ब्लक ब्लत के पहले जो यह स्टेल का ऊछननी था उसके सायता से जो थाओंटर शाइब हेदा इसमें को ब्लक कर दिये यह आपके बज़से का नीचे जाली है थोड़ा सा मोटा आपकी जाली होना तक्याफ और उससे भी कर सकते है ओप्सक्राइब कर से जय को सब्सक्राइब करा है। सब्सक्राइब है। कोई शेड को में यहां ब्लेंड करता है। वर्क भी अच्छा बता है काम भी अच्छा कर सकते हैं और ऐसे समाई में कोई शेड को हमें ब्लेंड कर रहे और ऐसे समय जल्दी से गिर जाता तो वह जो ब्लेंड है वह बरबर नहीं होता है इसलिए आप चाये तो दो-3 जो चन्नी यूज़ करना है जा पर जो सुविधा हो और जो यह आउटर लाइन जो बना रहे यह इंपोर्टन होता है यह थोड़ा सब इधर उधर होगे तो जो जो राउंड शेप वह बिगड़ जाएगा तो हमारे जो डिजाइन है वह बराबर नहीं दीखेगा फिर भी कोशिश खिए फिर भी थोड़ा सा लगने रहे एकद इस प्रकार के पनेल के साहता से वाइट रंगुली से यह पर चाहे तो दूसरा भी डिजन बना सकते पर यह पर बेटर है थोड़ा से लंबा टच है इसके बाद यह चंणी है बड़ा सा यह जो हम आटा चानते है वह चंणी तो यह थोड़ी स्टिल का है और प्लस्टिक का दो कलर लेना है और प्रेकार थोड़च में जचाख देना इसप्रकर के लेंघी चाहर से थोड़ा बारिक बारिक बारिक्याक के आउटलाइन कर लेंगी तो यह बन क्या सिंपल से सुंदर सा संस्क्राइब रंगोली या गाली चाहर रंगोली बहुत सकते हैं आपको मेरे बड़े वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक बॉटन को दबा के लाइक कर दीजिए आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए तो बहुत बहुत धन् रहेगा वीडियो कैसा लगा जरूर जरूर कमेंस के बताईएगा क्योंकि इस टैप कर पहले रंगोली या शायद गाली चाहर रंगोली और बनाएंगे वीडियो देखने में बहुत बहुत धन्यवाद